नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel Desh ki Saan Hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, सोयाबीन की फसल में इस वर्ष काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है और अधिकतर क्षेत्रों में अंत में जाकर किसान भाइयों की मेहनत पर पानी फिर चुका है। जिसमें सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है वो वैरायटी है Rvsm की ग्यारह पैंतीस, जिससे कि किसान भाइयों को सबसे ज़्यादा उम्मीद थी और काफ़ी ज़्यादा रकबा इसका हमारे क्षेत्र में लगाया था और काफ़ी ज़्यादा उत्पादन की जो है इससे आस थी किसान भाइयों को, जिस पर लास्ट में वायरस जो एक आया उसके कारण काफ़ी ज़्यादा उसके मंसूबों पर पानी फिर गया। तो उसकी harvesting अभी चल रही है। इससे पहले हमने वीडियो डाले थे जिसमें कि ब्लैक बोर्ड और बाईस अट्ठारह की harvesting के बारे में भी बताया था, जिनका उत्पादन भी सामान्य रहा है। लगभग Rvsm जो ग्यारह पैंतीस है उसका उत्पादन तो लगभग किसी क्षेत्र में डेढ़ का हो रहा है, किसी में एक का हो रहा है, किसी में दो का हो रहा है। पर अब देखिए इसमें हमारे खेतों में इस प्रकार की कंडीशन है, नीचे नहीं गिरी थी ज़्यादा और थोड़ी ठीक ठाक कंडीशन में है। यहाँ पर इसमें एक दो स्प्रे लास्ट में फंगीसाइड के ठीक ठाक हो गए थे, तो इसका उत्पादन कितना आया वो भी हम आपको आगे बताएंगे। पर जो पहले हमारी harvesting हुई है ब्लैक बोर्ड सोयाबीन की, उसका उत्पादन भी लगभग चार के आसपास आया है और जो बाईस अट्ठारह है जे एस की, उसका उत्पादन लगभग साढ़े चार क्विंटल प्रति बीघा के हिसाब से आया है। तो उनका उत्पादन तो लगभग अभी की जो वर्ष है इसके हिसाब से ठीक ठाक माना जा रहा है। पर जो ये Rvsm की ग्यारह पैंतीस सोयाबीन है, इसका उत्पादन हमारे यहाँ पर जो है इसका तीन क्विंटल प्रति बीघा के हिसाब से देखने को मिल रहा है, जो अभी तक harvesting हुई है उसमें। बाकी ओवरऑल क्षेत्र की बात करें तो आसपास के खेतों में या आसपास के गांवों में इसका उत्पादन काफ़ी कम भी आ रहा है। किसी किसान भाई की 50 किलो प्रति बीघा तक भी हुई है, तो एक दो किसान ऐसे भी हैं जिनकी सोयाबीन काटने के बाद में निकालते वक्त उनको पता चल रहा है कि इसमें सोयाबीन बिल्कुल भी नहीं निकल रही है, मशीन वाले के पैसे भी नहीं निकलेंगे। तो उन्होंने ढेर के ढेर जो काटे हुए थे उनको बिना harvesting किए, बिना थ्रेसिंग किए उनको जलाने तक की नौबत भी आई है। ऐसे वीडियो भी हमने डाले हैं, उन किसान भाइयों का इंटरव्यू भी हमने ले रखा है, आप वो भी देख सकते हो। बाकी जो ये है इसमें दाना काफ़ी बारीक रह चुका है। Rvsm 1135 जो आप देख रहे हो अभी ट्रॉली में खाली हो रही है, तो ये वायरस के कारण इसमें काफ़ी जो है दाना बारीक रह गया है। जो फलियाँ थी वो काफ़ी अच्छी लगी थी, फाल भी अच्छा था, फ्लावरिंग भी अच्छी थी इससे पहले, पर हरापन भी था। लास्ट के जो पंद्रह दिन रहे उनमें काफ़ी ज़्यादा एकदम से वायरस का अटैक हुआ और उस वायरस पर ना तो किसी दवाई ने काम किया, चाहे आप कोई सी भी नामिनेट फंगीसाइड डाल दीजिए, इंसेक्टिसाइड डाल दीजिए, सारा कुछ किसान भाइयों ने प्रयास कर लिया, उसके बाद भी इसमें दाना काफ़ी ज़्यादा चपटा रह गया, फलियाँ चपटी रह गई और उसके कारण उत्पादन इसका लगभग आधा और कहीं-कहीं पर तो आधे से कम और कहीं-कहीं पर तो दस प्रतिशत उत्पादन भी आया है। तो ये अभी जो harvesting हो रही है हमारी ग्यारह पैंतीस, इसमें लगभग तीन से साढ़े तीन क्विंटल की औसत अभी आ रही है, जो कि अच्छी कंडीशन में है। उसके बावजूद भी इतना कम उत्पादन आ रहा है। आप देख सकते हो फलियां भी ऊपर ऊपर की ठीक ठाक भरी हुई है।
नीचे की फलियाँ थोड़ी चपटी हैं, बाकी नीचे भी गिरी हुई नहीं है, दाना आधे से अधिक फलियों में दाना अच्छा भरा हुआ है। उसके बावजूद भी उम्मीदों पर पानी फिरता हुआ दिख रहा है, काफ़ी ज़्यादा मायूसी है, क्योंकि तीन क्विंटल उत्पादन अगर सोयाबीन का आता है तो भी किसान भाइयों को कुछ नहीं मिलता है, क्योंकि साढ़े तीन हज़ार रुपये का भाव है और दस हज़ार रुपये अगर एक बीघा के आते हैं तो कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि बारह से पंद्रह हज़ार रुपये प्रति बीघा का तो पहले का खर्च है, बाकी harvesting और थ्रेसिंग का खर्चा अलग बैठता है। तो अगर बीस हज़ार रुपये प्रति बीघा किसान भाई के हाथ में आता है, वहाँ तक तो कुछ भी उसको नहीं मिल पाएगा, बीरो शून्य उसका जो है आय रहेगी। तो इसके बारे में भी सरकार को सोचना चाहिए कि उत्पादन भी नहीं आ रहा है, भाव भी नहीं मिल पा रहा है, तो फिर किसान भाइयों की आय दोगुनी कैसे होगी। तो ये कंडीशन है हमारे खेतों की, आड़ी नहीं गिरी थी सोयाबीन, ठीक ठाक कंडीशन में थी, उसके बावजूद भी उत्पादन तीन साढ़े तीन से ज़्यादा नहीं आ पा रहा है। तो जिन किसान भाइयों की नीचे गिर चुकी थी, काफ़ी ज़्यादा सड़ चुकी थी, जहाँ पर जल भराव की समस्या थी, वहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा उत्पादन कम आया है, एक क्विंटल आधा क्विंटल तक भी आया है और कुछ किसान भाइयों की तो थ्रेसिंग करने जैसी भी सोयाबीन नहीं बची है, ऐसी भी नौबत देखने को मिली है। तो ये स्थिति है ग्यारह पैंतीस की। ग्यारह पैंतीस काफ़ी ज़्यादा किसान भाइयों ने लगाई थी। आप किसान भाइयों ने कितनी लगाई थी, कौन-कौन सी वैरायटी का उत्पादन अच्छा रहा, कौन सी का कितना रहा, वो सारी चीज़ें भी किसान साथियों के साथ साझा कर सकते हो। बाकी ग्यारह पैंतीस ने इस बार काफ़ी ज़्यादा निराश किया है किसानों को और काफ़ी ज़्यादा हताश किया है। तो ये है पूरे क्षेत्र की और हमारे खेत का उत्पादन का पूरा विवरण आप देख सकते हो। ग्यारह पैंतीस जो कि दाना काफ़ी ज़्यादा चपटा रह चुका है, दाने में भी ऐसी चमक नहीं है और दाना जो बोल्डर साइज का बनता तो इसका उत्पादन लगभग छः से साढ़े छः क्विंटल तक भी चला जाता, इस उम्मीद में किसान भाइयों ने लगाया था, पर इसका उत्पादन लगभग अब तीन से साढ़े तीन क्विंटल बीघा ही रह गया है। तो ये स्थिति है, आप भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें। बाकी किसान साथियों, अगली सीजन जो रबी की आने वाली है उससे संबंधित सभी वीडियो अब अपलोड होते रहेंगे। तत्परता से कुछ कारण की वजह से अभी व्यस्तता की वजह से वीडियो कम अपलोड हो रहे हैं, उसके लिए क्षमा चाहता हूं। आगे निरंतर वीडियो आते रहेंगे, उसके लिए आप लाइक शेयर जरूर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।